नश्कार आप देख रहे हैं गोपाल गेंद दर्शन मैं हूँ आज और इस वक्की बड़ी ख़बर में आपको बता रहा हूँ कि उचका गाउथाना छेतर के हरपुर गाउं में आखाडे के दोरान 11 लोग बिजली की करेंट की चपेट में आ गया है वहीं सभी को इलाज के लिए सदर अस्पताल में भरती कराए गया जहां पर साथ लोगों की स्थिती समानन है वहीं चार का इलाज सदर अस्पताल में चल रहा है बागी साथ लोगों को घर वापस भेज दियेगा है वो लोग बिल्कुल सुरक्षित है इस पूरे मामली की जानकारी मिलते ही गोपाल गेंज के डियम डाक्टर नौलकिशोर चौधरी और स्पी स्वार परभात खुद सदर अस्पताल के एमेजेंसी वार्ड पहुंच गये है जिसकी वैसे बिजली विवाग को सूच रहा नहीं थी और बिजली की परवाहोरी थी इसी दवरान अखाडे में गीला बास कोई लिया हुआ था जो बिजली की करेंट की चपेट में आया गया जिसमें 11 लोग एक साथ थे सबी लोग को जटका लगा लेकिन 7 लोग सुरक्ष समान है सुनिये क्या कुछ दियम बता रहे हैं यही बिजली ने बात थे टो कि कि असी अखारा थमृदी ने नहीं निकाला रहे हैं कि उन लोगों से अध्रक्रान के अबात ति विन बात दात हैं उसी में को काटने के लिए कहा नहीं गया था और जूचा भी गया था कि काटें में इसी में लगता है कि वो वांस उसमें सख लिया और 11 बच्चे एक साथ थे जाठका लगा उसमें से 11 से 7 बच्चे बिल्कुल कुसलो के घर बलॉड चुके हैं और यह चार बच्चे अभी तो कल खिलिए क्या एक लिए तो पर दिये जा रहे हैं तो कि अधिक सब्सक्राइब कर रहा हूं कि जिस समय भी जूनुश निकाले किर्पया हमारे कर्मियों को सुचित कर दे ताकि उस समय हम विजली कट कर दे ताकि इस ऐसी घटनाओं को हम रोक सके दूसरा कि हम अपना उस स में में रह जाएंगे तो किर्पया हमें समय सुचित कर दे तो उससे सभी को सुविदा होगी और ऐसी घटनाओं से हम लोग पर देख लिया है किसी भी तरह की हाइपर होनी की जरूरत नहीं है स्तिती बिल्कुल सामान नहीं है उस तरह की कोई भी घटना नहीं है जिसे आप हाइपर हो या किसी भी तरह की परिशानी हो साब तो पर दियम को दर अपील किया गया कि सांति पूर सभी लोग अपने पर को मनाएं अगर आप हमारा चैनल यूटूब पर देख रहे हो तो सब्सक्राइब जरूर कर लिजेगा फेस्बुक पर देख रहे हो तो शेयर हम निरंतर आपको खबरे दिखाते रहे